नमस्कार दोस्तों, तो आज फिर संडे आ गया है और आज मैं फिर आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ। हो सकता है आपको पसंद आए, तो चलिए शुरू करते हैं एक कहानी। तो एक छोटा सा बच्चा था, teacher के यहाँ पढ़ने जाया करता था और घर में बहुत ही लड़ाकू टाइप का था, बहुत ही परी परेशान करता था अपने माता पिता को। तो teacher ने सोचा क्यों ना इसको कुछ समझदारी सिखाई जाए जिससे कि ये अपनी फैमिली में कुछ भी गलत काम ना कर सके और अपने माता पिता की इज्जत करे और अच्छे से बोलना चाल बोलना शुरू कर दे, कोई भी गलत शब्द अपने माता पिता से ना करे। तो teacher ने कहा कि तुम मेरे यहाँ पढ़ने आते हो, तुम एक काम करना, अब जब भी माता पिता से कुछ भी आप अपशब्द या गलत शब्द बोलो तो वहाँ दीवार है पीछे, उस दीवार में एक कील ठोक दे देना। तो ठीक है, teacher की बात मान ली उस बच्चे ने। बच्चा गया अगले दिन, teacher ने फिर पूछा आज तुमने अपने माँ बाप से क्या बोला? कह रहा गलती से मैंने बोल दिया, चलो जाओ और कील ठोक कर आओ। तो वो ऐसी तरह से ठोकता गया, कील ठोकता गया। महीना गुजर चुका है, दो महीने गुजर चुके हैं। दो महीने गुजरते गुजरते उसको आखिरकार शुरू में जो कीलें ज़्यादा ठुक रही थी, फिर धीरे धीरे तीन दिन में एक ठुकना चालू हो गई, ऐसे इस तरह से कील दीवार में लगना चालू हो गई। तो दो महीने बाद आखिर बच्चे से पूछा कि आज तुम कील नहीं ठोकोगे क्या? teacher ने कहा नहीं। क्यों? क्योंकि आज मैंने कुछ गलत नहीं बोला, अपने माता पिता से बड़े सम्मान से बात की है। चलो ठीक है। फिर teacher ने इंतजार किया कुछ दिनों का, सात दिन दस दिन का, फिर एक दिन कील उसने ठोकी दी। ठीक है, इस तरह से समय गुजरता गया और वो कम होती गई कीलें ठुकना। उसके बाद एक समय आया कि teacher ने पूछा कि आज आज बहुत दिन हो चुके हैं, आज तुम जाओ दीवार पर कील नहीं ठोकोगे क्या? माता पिता से आ, कुछ जवाब कोई भी आपने नहीं दिया गया? तो उसने कहा नहीं, बहुत दिन हो गए, मैं उनका भरपूर सम्मान करता हूँ और किसी तरीके से मैंने गलत बात नहीं कही है। teacher खुश हो गया, वो समझ गया कि मैं इसको सही रास्ते पर पहुंचा रहा हूं। चलिए अब आगे की स्टोरी समझ लेते हैं कि आखिर हुआ क्या। अब teacher कहता है कि चलो अब तुम्हें कील तो ठोकना नहीं है, क्योंकि अब आप माँ बाप से तो कुछ बोलते नहीं हो, एक काम करो जाओ बाहर और सारी कीलें निकाल लाओ जितनी भी लगाई थी दीवार में। तो क्या हुआ, वो बच्चा गया, सारी कीलें निकाल के लेके आया और teacher के पास रख दी। अब teacher ने कहा अब एक काम करो, बाहर जाओ दीवार पर और देखो कि तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है। बच्चा गया बाहर, साथ में teacher भी गया। उसने दीवार पर देखा तो बच्चा बोला कि इसमें तो कीले तो कुछ भी नहीं है, हाँ दीवार जो पहले जैसी नहीं दिख रही है, इसमें कुछ कुछ दाग धब्बे यानी छेद छिद्र हो चुके हैं, छेद हॉल हो चुके हैं जो कि दीवार पर अच्छे नहीं लग रहे हैं। तो teacher ने समझाया कि इसी तरीके से हमारी जीवन है, हम किसी से कभी भी कुछ भी गलत बोल देते हैं और उसको सुधारा भी जा सकता है, लेकिन सुधार करने के बावजूद भी कुछ निशानियां हैं जो रह जाती हैं, जो आपके प्रति दिखाई देता है कि आप कैसे थे और आज कैसे हो। मतलब उनको लाइफ टाइम कभी ऐसी चीज घटनाएं हो जाती हैं कि उन उन धब्बों को लाइफ में जो लग चुके हैं वो धो नहीं सकते, सुधार नहीं सकते। तो वो बच्चा समझ गया कि हाँ, मुझसे कितनी बड़ी गलती हो गई थी कि भले ही मैं ठीक हो चुका हूँ, आज वो गलत नहीं कर रहा हूँ कुछ भी, अपने माता पिता के से लिए ना बात कर रहा हूँ ना जवाब दे रहा हूँ, लेकिन फिर भी मेरे माता पिता के मन में आज कुछ ना कुछ अंदर है मेरे लिए जो कि नहीं होना चाहिए था। वो मेरे कारण है कि आज वो निशानियाँ रह चुकी हैं। तो दोस्तों, आज आप कहानी से क्या समझ में आया, क्या सीखे हैं, ज़रूर मुझे कमेंट में बताएं। चलो मैं तो आपको बता ही दूंगा। तो दोस्तों, इस कहानी से यही समझ में आया होगा आपको कि हम कुछ भी गलत कर लेते हैं, हो जाता है, सुधार भी कर लेते हैं, लेकिन जो गलत के जो निशानियां रह जाती हैं वो कभी ज़िंदगी भर धोई नहीं जा सकती, साफ नहीं की जा सकती, क्योंकि वो निशानियां रह ही जाती हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, बेल आइकन है, दबा देना। बाय।